दोस्तों अगर आपका पिन नहीं आ रहा है आपके घर पे ही, तो आपको मैं इसमें एड्रेस चेंज करने की ज़रूर सलाह दूंगा कि आप अपना एड्रेस चेंज कर लीजिए गूगल एडसेंस में। दोस्तों मैंने एक बार पहले पिन अप्लाई किया था, नहीं आया था, बट मैंने दूसरी बार जाके अपने एडसेंस में दोस्तों एड्रेस को चेंज कर दिया था। दोस्तों साथ में मैंने अपना एक मोबाइल फ़ोन नंबर भी डाल दिया था, जिसके ज़रिए मुझे मेरा पिन आने में दिक्कत नहीं हुई। मेरा पिन दोस्तों आया था एंड दोस्तों मुझे पोस्टमैन ने कॉल किया तो मैंने जाकर देखा तो मेरा गूगल AdSense pin आ गया था। तो जो दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगा गूगल AdSense pin का वेरिफिकेशन करना मैंने पहले ही एक वीडियो में बता दिया था, बट दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप अपने गूगल एडसेंस में एड्रेस कैसे डालेंगे, बिल्कुल सही सही अपने आईडी प्रूफ में, आधार कार्ड में देखकर या वोटर आईडी कार्ड में देखकर कैसे डालेंगे, ताकि आपका पिन आपके घर पे सिर्फ और सिर्फ 15 दिन में ही आ जाए। लाइव प्रूफ जैसे दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूं, देख लीजिए मेरा गूगल AdSense pin मेरे घर पे आ गया था सिर्फ और सिर्फ 15 दिन में। दोस्तों कई बंदों को मैंने देखा है उनका पिन आता ही नहीं है, एक बार नहीं आता, दो बार नहीं आता, तीन बार भी नहीं आता। दोस्तों तीन तीन बार बंदे पिन को अप्लाई कर देते हैं, आपका पिन नहीं आ पाता। दोस्तों अगर आपका गूगल पे AdSense pin नहीं आया है तो आप अपने एडसेंस में से अर्निंग भी नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो में आपको दिखाता हूं कि कैसे आप अपने गूगल AdSense pin का एड्रेस चेंज करेंगे, उसमें सही सही एड्रेस डालेंगे ताकि आपका गूगल AdSense pin आपके घर पे 15 दिन में आ जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
दोस्तों एडसेंस में एड्रेस कैसे डालना है, आप पूरा कंप्लीट वीडियो देख लीजिए। आप अपने एडसेंस में सही सही एड्रेस डाल देंगे तो आपका पिन आपके घर पे सिर्फ 15 दिन में आ जाएगा, मतलब यानी कि 7 से 15 दिन में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहीं पे आपको मैं दिखा देता हूँ। यहीं पे आपको दोस्तों ऊपर की तरफ 3 लाइन दिख जाएंगी, इसी 3 लाइन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस देखने को आपको मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको पेमेंट्स का ऑप्शन मिलेगा, तो इसी वाले पेमेंट्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद थोड़ा टाइम ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहीं पे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा मैनेज सेटिंग का, तो इसी वाले मैनेज सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको कर देना है क्लिक। तो दोस्तों यहीं पे आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जिनके लिए मैं बाद में बात करूंगा या यानी कि बाद में वीडियो बना दूंगा अगर आप मुझे कमेंट कर देंगे तो। यहाँ पे दोस्तों आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा नेम एंड एड्रेस का। तो यहीं पे दोस्तों आपको पेंसिल वाले निशान पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं पेंसिल वाले निशान पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट में अपना डाल देना है नाम, जो भी आपके बैंक अकाउंट में है, जो आपने अपने बैंक अकाउंट में नाम लिखवा रखा है। तो दोस्तों उसके बाद में आपको लाइन 2 एंड लाइन 1 में आपको क्या डालना है आपको मैं बता देता हूँ। दोस्तों लाइन 1 में आपको डालना है अपना विलेज, जो भी आपका विलेज है यानी कि आपका गांव है।
तो दोस्तों नीचे में आपको लाइन 2 में आपको डालना है, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको डालना है सिटी, जो भी आपका शहर है, आपका ज़िला है, यानी कि सिटी। जैसे मेरा सिटी है, मैंने अपना सिटी डाल दिया है, यह है मेरा सिटी। तो दोस्तों उसके नीचे आपको एक और सिटी का ऑप्शन मिलेगा, उसमें भी आपको अपना सिटी डाल देना है, यानी कि आपके शहर का नाम क्या है। तो दोस्तों इसके नीचे आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि मैं दिखा देता हूँ आपको ये वाला पोस्टल कोड का। दोस्तों पोस्टल कोड अगर आपको नहीं पता तो आपकी बैंक अकाउंट की जो भी पासबुक है उसमें आपको पोस्टल कोड मिल जाएगा, या आप अपना पोस्टल कोड गूगल में भी सर्च करके देख सकते हैं आपके शहर का क्या पोस्टल कोड है। नीचे की तरफ आपको दोस्तों जाएंगे तो आपको ऑप्शन ये वाला मिल जाएगा स्टेट का, आपको यहाँ पे अपना स्टेट डाल देना है जो भी आपका स्टेट है। तो दोस्तों जो भी आपका स्टेट है, जैसे मेरा पंजाब है तो मैंने पंजाब डाला हुआ है। इसके नीचे दोस्तों आपको एक और मिलेगा ऑप्शन देखने को, यहाँ पे आपको अपना एक वैलिड फ़ोन नंबर डालना है, जो भी आपका फ़ोन नंबर है। तो दोस्तों यहाँ पे अपना आपको एक फ़ोन नंबर डाल देना है। तो यहाँ पे अपना मैं अपना फ़ोन नंबर डाल दूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों नीचे की तरफ जो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, इनके लिए मैंने अभी तक कोई वीडियो नहीं बनाई है। अगर आपको दोस्तों यूनाइटेड टैक्स डिटेल इंफॉर्मेशन आपको नहीं पता है क्या है, इसमें टैक्स डिटेल कैसे फिल करते हैं, तो दोस्तों इसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगा। पर दोस्तों इसके लिए आपको मुझे ढेर सारे कमेंट करने पड़ेंगे, तब मैं इसके लिए जाकर वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं एक और चीज़ बता दूं जो कि बहुत ही ज़रूरी है, आपको मैंने नहीं बताई थी। तो दोस्तों लाइन 1 में जो आपने विलेज एंड अपना गांव का नाम डाला है, पीछे की तरफ दोस्तों आपको एक अपना यहीं पे एक फ़ोन नंबर भी साथ में दे देना है। जैसे कि आपको मैंने बताया था, मैंने AdSense pin को अप्लाई किया था, डायरेक्ट मेरे घर पे आया था, पोस्ट मास्टर ने मुझे फ़ोन किया था, फ़ोन करके मेरे घर पे ही पिन वो दे गया था। तो दोस्तों इस वीडियो मैंने आपको अच्छी सही जानकारी दी। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसी और वीडियो के लिए। दोस्तों मिलते हैं कोई नई वीडियो में, मुझे कमेंट कर दीजिए आपको किस टॉपिक के बारे में वीडियो चाहिए, उस टॉपिक के बारे में मैं ज़रूर वीडियो बना दूंगा। दोस्तों bye bye, take care. Channel subscribe जरूर कर लेना, यही मेरी मेहनत का फल भी होता है।